वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्स्क्राइब नहीं करा हैं तो दोस्तो चैनल को पहले सब्स्क्राइब कर लीजिये और इस साथ में इस बेल आइकन को जरूर क्लिक करेगा दोस्तो जिससे आपको time to time notification मिलते रहेंगे चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो आज इस वीडियो में हम भारत में सड़क परिवहन के बारे में डिसकस करेंगे बहुत जदा important topic है जनरली इससे exam में questions बनते हैं तो दोस्तो आज हम इसको अच्छे से समझेंगे साथ इसाथ दोस्तो हम एक very important question answer set भी लगाएंगे जो की exam में जो question repeat हो रहे हैं और जो question important है वो इस test में हम इसको अच्छे से solve करेंगे आप इस lecture को पूरा देखेगा जिससे अगर इस topic से अगर question आता है तो आप उसको आसानी से solve कर पाएंगे तो चलिए friends start करते हैं lecture को भारत में सडक परिवन को सबसे पहले हम दो पार्ट में पढ़ेंगे पहले हम पढ़ेंगे national highway फिर हम पढ़ेंगे state highway ओके friends तो सबसे पहले कुछ important points आपको बता जाता हूँ जिसे कि भारत में सडक प्रनाली जो है वो एशिया महादीप में चाइना के बाद सबसे बड़ी सडक प्रनाली हैं ध्यान रखेगा दोस्तो second number की है second point important ये है कि भारत में सडकों का नियंतरन कोन करता है कैंद्री ये लोक निर्मान विभाग करता है ये जनरली एक्जाम में पूछा आता है question तो आप थोड़ा ध्यान रखिए अब मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले हम discuss करेंगे national highway को national highway से related जित्ते भी important points हैं जो exam में question पूछे जा सकते हैं वो सारे में आपके cover कराऊंगा उसके बाद हम state highway के बारे में पढ़ेंगे और last में हम कुछ important योजनाओं के बारे में discuss करके इस lecture को finish करके question answer set लगाएंगे ठीक है friends तो चलिए सबसे पहले मैं आप national highway के बारे में बताता हूँ राश्टी राजमार्ग में सबसे पहला point हम दोस्तों बात करते हैं कि भारत का सबसे लंबा national highway कौन सा है तो वो है दोस्तों NH7 नेशनल highway 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे बहुत सारे national highway है तो उसमें सबसे जो लंबा national highway है वो है NH7 अब ये NH7 कौन-कौन से state से होकर जाता है तो इसको हम map में अच्छे से graphically समझेंगे दोस्तों नेशनल highway जो है वो जाता है उत्तरप्रदेश के वारानसी से लेकर तमिल नाडू के कन्या कुमारी तक जाता है तो ये सबसे लंबा national highway है इस national highway की लंबाई जो है वो है 2379 km 2369 km जो है ये इतना लंबा national highway है तो देखिए चलोए friends मैं आप बतायता हूँ यहां से UP के वारानसी से ये चलता है देखिए map में आप MP से होता हुआ महरास्ट से होता हुआ आंदरप्रदेश को क्रॉस करता है पूरा और ये करनाटक के बैंगलोर से होता हुआ कहा जाता है दोस्तो ये कन्या कुमारी तक जाता है तो ध्यान रखिए का दोस्तो आप map में देख सकते हैं ये हमारा national highway 7 है अच्छा अब ध्यान रखिए question ने पुछा जाता है कि national highway 7 जो है सबसे लंबा ये कितने राध्यों से उकर गुजरता है तो ध्यान रखिए का छे राध्यों से गुजरता है उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश, महराष्ट्रा, आंदरप्रदेश, करनाटक और तमिलनाडू इसमें आंदरप्रदेश में सबसे जादा किलोमेटर इसके आंदरप्रदेश में है ठीक है, तो ये भी कोशन पुछा आ सकता है तो ध्यान रखिएगा दोस्तो, ये इंपोर्टेंट पॉइंट है नेशनल हाईवे का पहला इंपोर्टेंट पॉइंट हमने अच्छे समझा कि भारत में सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है चलिए आगे और इंपोर्टेंट पॉइंट देखते हैं अगला पॉइंट है दोस्तो हमारा भारत का सबसे छोटा राश्टी ये राजमार कौन सा है तो वो दोस्तो है केरल के ध्यान रखिएगा बेंबा नद जील में एक वैलिंटन दीप है वहाँ पर उस वैलिंटन दीप पर एक छोटा सा 6 किलोमेटर का एक राश्टी राजमार गें जिसका नाम है 47A यही 47A जो है ध्यान रखिएगा नेशनल हाईवे 47A यही भारत का सबसे छोटा राश्टी राजमार गें ठीक है दोस्तो तो यह वाला important है ध्यान रखिए यह भी पूछ लेते हैं कि वह कौनसे राजमें है तो ध्यान रखिएगा कैरल में है तो यह छोटा सा एक important point है तो आप इसको ध्यान रखिएगा चलिए आगे और डिसकस करते हैं नेशनल हाइवे के रिलेटेड हम अब मैं आपको बताता हूँ जीटी रोड के बारे में ध्यान रखिया का दोस्तों बहुत इंपोर्टेंट है जो कि नेशनल हाइवे 1 और नेशनल हाइवे 2 से रिलेटेड है आपको मैंने बताया था हिस्ट्री में कि जीटी रोड का निर्मान किसने कराया था हुमायू के शेशनकाल में शेर सांसूरी ने जीटी रोड का निर्मान कराया था और ये जीटी रोड कहां तक जाता है कौलकता से लेकर जाता है पाकिस्तान पेशावर तक जाता है तो भारत में जो जिटी रोड का जो ये हिस्सा है उसको NH1 और NH2 दो भागों में डिवाइट किया गया है कैसे मैं आपको बताता हूँ ध्यान से देखिए दोस्तो जैसा कि आप देख पारे होंगे मेप में कि दिल्ली से लेकर जो पाकिस्तान बॉडर तक का जो हाइवे है ठीक है नेशनल हाइवे है इसको क्या बोला गया है नेशनल हाइवे 1 बोला गया है जवाहर सुरंग इसी नेशनल हाइवे 1 में इस्तित हैं तो ध्यान रखेगा दोस्तो यह हमारा National Highway 1 था यह पहला पार्ट है भारत में जो GT रोड जा रहा है उसका पहला भाग यह NH1 हो गया सेकेंड जो है दिल्ली से लेकर कॉलकता तक का जो हिस्सा है यह NH2 के लाता है National Highway 2 तो ध्यान रखेगा दोस्तो इसको दो भागों में बाट दिया है दिल्ली से लेकर पाकिस्तान बौडर तक NH1 है दिल्ली से लेकर कॉलकता तक जो है वो है NH2 तो NH1 और NH2 आपको क्लियर हो चुक केबारे में अगला पॉइंट है हमारा बहुत important है कि भारत का दूसरा सबसे लंबा National Highway कौन सा है यह तो पर दूसरा नंबर का कौन सा है तो वो है NH6 ठीक है और यह NH6 कहां से जाता है ध्यान रखेगा दोस्तो कोलकता से जाता है मुंबई तक इसको बोला गया है NH6 घेक है फ् प्रकार के द्वारा कई प्रकार की योजना ही चलाई गई, तो वो योजनाओं के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, इसमें सबसे पहले आती है हमारी स्वर्णीम चतुरबूज योजना के अंतरगत भारत के चार महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नाई औ कोलकता और कोलकता से दिल्ली, मतला आपस में इन चारो महानगरों को जोड़ा गया, स्वर्णीम चतुरबूज योजना के द्वारा, ठीक है, सडकों के विकास के लिए एकोर योजना चली गई, उसका नाम था प्रदान मंतरी ग्राम सडक योजना, इस योजना के अंतरगत की जिम्मेदारी जो होती हैं, वो सिर्फ राजी सरकार के होती हैं, मतलब केंदर सरकार का इसमें कोई बेंटरफेर नहीं होता हैं, भारत में सरवादिक सडक लंबाई जो है, वो कहां पर हैं, ध्यान रखेगा सरवादिक जो हैं, वो कहां पर हैं, महारास्ट में, सरवादि के भारत में उसके बाद अगर भारत में सबसे कम अगर सडक लंबाई देखी जाए तो वो कहां पर हैं दोस्तों ध्यान रखेगा सिक्किम में हैं विश्व में सबसे उंचा सडक मार्ग जो की लह श्री नगर मार्ग हैं जिसे NH1D के नाम से जाना जाता हैं ये भारत देश में ही इस्तित हैं तो ये भी कुछ important points थे इनको याद रखना है आपको अब जो भी मैंने आपको national highway या state highway से related ठीके जो भी मैंने आपको points बता हैं ये काफी ज़्यादा important points हैं और questions जो बनते हैं वो इन ही में से बनते हैं तो चलिए friends हमने अच्छे समझ लिया है ठीके ऐसे इन सब चीजों को trick से याद करना possible नहीं है इन सब चीजों को समझना जरूरी है और हमने graphically अच्छे से चीजों को समझाएं तो आपको कोई ज़रूत नहीं है कि इन सब को trick से याद करके आप उसको उलजने बनाई है जो चीज trick से याद करना होगी वो मैं आपको trick से बताऊंगा पर जो चीज हमको graphically समझना होगी वो हम समझेंगे अब हम test लगाते हैं और देखते हैं कितने question solve कर पा रहे हैं और इस topic से related किस तरीके questions बनते हैं तो चलिए friends हम अच्छे से question answer set लगाते पहला हमारा question है वीश्वक की विशालतम सड़क पनालियों में भारत का इस्तान है सबसे ज़्यादा सड़क पनालियों में प्रबसे पैथम इस्तान है चाइना का उसके बाद आता है भारत देश का नंबर मतलब दियूतिय नंबर पर भारत आता है तो इसका answer लगेगा A भा परात देश का सबसे छोटा राश्टी ये मारक कौन सा है तो सबसे छोटा कहां पर है दोस्तो केरल में था मैंने आपको बताया था NH 47 जो की 6 किलोमेटर का है मात्र ठीक है चलिए आगे और important question लगाते हम राश्टी ये राजमार्क 7 कितने राज्यों से होकर गुजरती है दे ठीक है दोस्तो तो 6 राज्यों से कर गुजरती है तो इसका अंसर लगेगा C भारत का दूसरा सबसे लंबा राश्टी राजमार्क कौन सा है तो ध्यान रखेगा दूसरे नंबर का सबसे लंबा राश्टी राजमार्क NH 6 था मैंने आपको बताया था जो कि कलकता से लेकर देहें NH1 तो NH1 जो है मैंने आपको बताया था GT रोड को दो भागों बाटा था NH1 और NH2 NH1 जाता है दिल्ली से पाकिस्तान बॉर्डर तक मतलब दिल्ली से पाकिस्तान मतलब आंसर लगेगा इसका C दिल्ली से अम्रिच सर चलिए आगे और कोशन देखते हैं निम्नमेश से क कौन गोल्डन चतुरभूज का पार्ट नहीं है कौन सा गोल्डन चतुरभूज योजना का पार्ट नहीं है देखिए अजमेर दिल्ली से चला भीया कहां पर आयता मुंबई मुंबई से फिर चैन्नाई चैन्नाई से कुलकता और कुलकता से वापस दिल्ली ये सवन्निम च की विए उत्ैषे, साब रह? टो इस थरीके से को आता है की सबंदाए, तो समझाया है जी में आपको भाना इस TOPIK से अगर हो विए सब्कार करके अगर कुशन है, फैसे ड़ाङ जाने के आपको बिल्कुल जरूत नहीं है क्योंकि इनी TOPIK से कोशन बनते हैं जो मैंने आपको बताए है फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करिए दोस्तों के साथ शेयर करिए और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक यू फ्रेंड्स